Hi friends welcome to my YouTube channel आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बिहारी स्टाइल में सत्तू का पराठा और टमाटर की चटनी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो सत्तू का पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक बाउल सत्तू लिया हुआ है, चना का सत्तू है ये। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया हुआ है प्याज कटी हुई, चॉप धनिया। उसके बाद हमने लिया हुआ है हल्का सा ग्रीन चिली, अजवाइन और ये भरवा मिर्च अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो ऑप्शनल है। नींबू, उसके बाद ये घर का आम का अचार है। तो इतने इंग्रेडिएंट्स के साथ आज हम बनाएँ बनाएँगे सत्तू का पराठा। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेते हैं। बाउल में जो हमने सत्तू को लिया हुआ था वो ऐड कर देंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अजवाइन। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च, प्याज कटी हुई। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं चॉप धनिया, नींबू। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर ले इसमें। तो मैंने हाफ़ नींबू लिया हुआ है, इसको हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी भरवा मिर्ची। अगर आपके पास है तो आप ऐड कर लें, वरना इसे आप अवॉइड कर सकते हैं। और ये घर का आम का अचार, अगर आपके पास घर का आम का अचार ना है तो आप मिक्स अचार भी ऐड कर सकते हैं, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी हल्दी, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप ऐड कर लें। इसके बाद मैं इसमें हल्का सा मस्टर्ड ऑयल भी ऐड करूँगी। और जो है अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसाले को सत्तू के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट मैंने सत्तू और मसालों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है। अब हम इसे रख देते हैं। तो यहाँ मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम आटे का डो लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल में आटा ले लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा तेल ऐड कर देते हैं, रिफाइंड ऑयल। इससे जो है रोट जो हमारा पराठा है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। और मैं इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देती हूँ। नमक ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। ऑयल को आटे के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम एक डो रेडी कर लेते हैं। तो डो हमें नॉर्मल आट जैसे हम पूड़ियों के लिए या पराठे के लिए डो लगाते हैं, हमें वैसा ही डो रेडी करना है। तो मैं यहाँ पे डो रेडी कर लूँगी थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके।
तो यहाँ पे डो मैंने एकदम रेडी कर लिया हुआ है अच्छे से गूँथ के। अब जो है अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं रेस्ट पे। जब तक कि डो हमारा रेस्ट पे है तो चलिए अब हम इस टमाटर की चटनी बना लेते हैं। तो मैं इसे ढककर 15 मिनट के लिए अलग रख देती हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हुए हैं। टमाटर को टमाटर को अब हम अच्छे से हाफ़ कट कर लेते हैं दोनों ही टमाटर को। आप भी ऐसे ही करके कट कर ले। तो चलिए अब हम बनाते हैं टमाटर की चटनी। तो सबसे पहले हम एक पैन ले लेते हैं। तो पैन को मैंने यहाँ पे पहले से ही गर्म कर लिया हुआ है। इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। हल्का सा ही हमें ऑयल ऐड करना है, ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना है। इसके बाद हम ऑयल को चारों तरफ़ पैन में अच्छे से फैला लेते हैं। तो तेल अच्छे से फैल गया। इसके बाद जो हमने टमाटर लिया हुआ था वो एक एक करके हम ऑपोजिट डायरेक्शन में इसे रख देंगे और हम इसमें हल्का सा नमक ऐड कर देंगे ऊपर से और इसे ढक देते हैं और गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखेंगे ताकि जो टमाटर है वो एकदम अच्छे से हमारा पक सके। तो अब हम इसे पकने देते हैं दस मिनट तक। तो दस मिनट बाद अब हम टमाटरों को देख लेते हैं। तो ये देखिए, हम इसे पलट कर दिखाते हैं आपको। तो, तो ऑलमोस्ट टमाटर हमारा एक साइड हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो दूसरी साइड हम हम इसे पलट कर इसे थोड़ी देर तक और ढक के हम पका लेंगे ताकि जो ताकि जो टमाटर है वो दोनों तरफ़ से अच्छे से कुक हो सके। तब हम इसे ढक देते हैं फिर से दस मिनट के लिए। तो दस मिनट बाद ये देखिए ऑलमोस्ट हमारा टमाटर एकदम पक चुका है। तो ये आप देख सकते हैं। अब मैं इसे एक प्लेट में बाहर निकाल लेती हूँ। तो एक एक करके हम प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं इसे। अब हम इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर तक छोड़ देते हैं। थोड़ी देर ठंडा हो जाने के बाद, थोड़ा देर ठंडा हो जाने के बाद हम इसका जो कवर है उसको निकाल लेंगे। तो आप भी ऐसे ही करके सारे टमाटरों के कवर निकाल लें, ताकि जब हम चटनी बनाएँ तो उसमें कवर बिल्कुल भी ना रहे और मैश अच्छे से हो पाए टमाटर टमाटर हमारा। तो मैंने यहाँ पे सारे ही टमाटर का कवर निकाल लिया हुआ है। इसके बाद अब जो है हम इसे एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और अब हम इसे स्पून की सहायता से अच्छे से मैश कर लेते हैं। अगर आपसे स्पून से मैश नहीं हो पा रहा तो आप हाथों की सहायता से भी मैश कर सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे सारा का सारा टमाटर को अच्छे से मैश कर लेती हूँ। तो ऑलमोस्ट टमाटर हमारा यहाँ पे एकदम अच्छे से मैश हो गया। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ इंग्रेडिएंट्स। तो मैं यहाँ पे चॉप्ड चॉप्ड मिर्ची ऐड करूँगी। अगर आप मिर्ची अवॉइड करना चाहते हैं तो कर दें, आप चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। कटा हुआ प्याज, इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया। आपके पास जितनी उतनी ऐड करें, मेरे पास तो थोड़ी सी थी तो मैंने थोड़ा ही ऐड किया हुआ है। इसके बाद हम इसमें दो से चार बूंद नींबू का ऐड कर देंगे। इसके बाद जो है अब इसमें हम हल्का सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करते हैं और नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप इसमें ऐड कर लें। आप ध्यान रखिए कि हमने सत्तू में भी ऑलमोस्ट नमक मिलाया हुआ था तो हल्का ही डालें इसमें और इन सबको अब आप अच्छे से मिक्स कर सक लेते हैं।
तो यहाँ पे टमाटर हम की चटनी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है तो ये चटनी हमारी बनके एकदम रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम पराठा बना लेते हैं। तो जो हमने डो को रखा हुआ था अब हम उसे देख लेते हैं। तो ये देखिए, डो भी ऑलमोस्ट हमारा सॉफ्ट हो चुका है। तो थोड़ी देर तक और हम इसे गूँथ लेते हैं अच्छे से, ताकि जो इसमें चिकनाहट है वो एकदम अच्छे से आ जाए। तो थोड़ी देर तक इसे हम गूँथ लेते हैं। थोड़ी देर गूँथ लेने के बाद से ये डो रेडी हो चुका है। इसके बाद अब हम इसकी लोइया काट लेंगे। आपको जितना बड़ा पराठा बनाना आप उसी हिसाब से लोइया काट लें। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की लोइया काट ली हुई है। इसके बाद हम चकला बेलन ले लेते हैं और उसमें हल्का सा आटा लगाकर हम इसे छोटा सा रोटी बेल लेते हैं इसका। हम यहाँ पे छोटी सी ही बेलेंगे, ज़्यादा बड़ी नहीं बेलेंगे, ताकि हम इसमें सत्तू को अच्छे से भर पाएँ। तो यहाँ पे मैंने बेल लिया हुआ है, आप देख सकते हैं मैंने छोटा सा ही बेला हुआ है। इसके बाद जो है सत्तू का जो हमने बना कर रखा हुआ था वो ऐड कर लेंगे। इसके बाद जो है अब हम इसे अच्छे से बंद कर लेते हैं। आपको अगर ऐसे परेशानी हो रही है तो आप दूसरे वे में भी भर सकते हैं। तो मैंने ऐसे भर लिया हुआ है। अब इसके मुंह को बंद करके हम पराठा बेल लेते हैं। आपको जितनी बड़ी पराठा चाहिए आप उतने बड़े बेल लें। तो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ का ही पराठा बेला हुआ है। आप हल्के ही हाथों से बेलें, वरना सत्तू का पराठा जो है वो फटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे मैंने पराठे को बेल लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे सेक लेते हैं। मैंने यहाँ पे तवे को गरम कर लिया हुआ है। इसके बाद अब हम एक साइड अच्छे से सेक लेते हैं। तो ऑलमोस्ट एक साइड सिक गई है, तो दूसरे साइड अब हम इसे पलट देते हैं। इसके बाद जो है हम इसमें ऑयल लगा लेते हैं। या तो आप दोनों तरफ सेक के भी ऑयल लगा सकते हैं, या अगर एक साइड सेक गई है तो भी आप इसमें तेल ऐड कर लगा सकते हैं। अब एक साइड लगाने के बाद मैं दूसरी साइड पलट कर इस साइड भी तेल को अच्छे से लगा लेती हूँ। और अब हम पराठे को एकदम अच्छे से सेक लेते हैं दोनों साइड पलट कर। तो दोनों साइड ऑलमोस्ट पराठा हमारा सेक गया हुआ है। तो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे बिहारी स्टाइल में सत्तू का पराठा, टमाटर की चटनी और आलू की सब्जी के साथ आप ये डिश एंजॉय कर सकते हैं। तो आप भी अपने अपने ही घरों में बनाइएगा।
तो होप गाइस आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video.